नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel GYANGANGA ALOK पर हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज एक बहुत ही छोटी सी सूचना लेकर ही मैं ये वीडियो बना रहा हूं, क्योंकि मेरे कई व्यूअर्स का मैसेज मुझे लगातार मिल रहा है कि सर आपने जो SIPF के नए पोर्टल पर एम्प्लॉय को ट्रांसफ़र या पुल कैसे किया जाएगा, वो वीडियो जब बनाया तो उस समय ट्रांसफ़र टैब था, अब नहीं है, अब हम क्या करें। तो उन्हीं कर्मचारियों को सूचित करने के लिए और मेरे व्यूअर्स को बताने के लिए कि अब आपको EMPLOYEE TRANSFER की प्रक्रिया कैसे करनी होगी, वो टैब अब कहाँ मिलेगा, इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले आप DDO के आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन बटन को जब प्रेस करेंगे तो एक नई विंडो खुलेगी। उस विंडो में आपको एसआई वाले टैब पर, ये नए एसआई वाले टैब पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप नए एसआई वाले टैब पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई विंडो खुलेगी जिसमें सूचना, आवश्यक सूचना होगी। इस आवश्यक सूचना को हमें क्लोज कर देना है और उसके बाद आप एक नई विंडो पर पहुंचेंगे जहां से आपको EMPLOYEE TRANSFER का उपलब्ध ऑप्शन उपलब्ध होगा।
सूचना वाले टैब को क्लोज करने के बाद में हम स्विच रोल पर जाएंगे। यहाँ से DDO रोल सेलेक्ट करेंगे। जब DDO रोल सेलेक्ट करेंगे तो हमारे पास ये चार प्रकार के टैब हैं, employee, GPA, payment, SI। Employee को सेलेक्ट करेंगे तो आप ये देख रहे हैं यहाँ पर EMPLOYEE TRANSFER का ऑप्शन अब आ गया है वापस। पहले भी था, बीच में पाँच सात दिनों के लिए ये यहाँ से साइट अपडेट होने के कारण से शायद गायब कर दिया गया था, अभी आज ही ये वापस आया है। तो यहाँ से आप EMPLOYEE TRANSFER और पुल कर सकते हैं। इसके लिए मैं ये इसकी प्रक्रिया क्या है, इसके लिए मैं पहले मैंने पहले से ही वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में मिल जाएगा। अगर यहाँ से भी ट्रांसफ़र नहीं होता है तो इस दूसरा वीडियो भी मैंने बना रखा है कि अगर ट्रांसफ़र टैब उपलब्ध न हो तो हम एम्प्लॉय को ट्रांसफ़र या पुल कैसे करेंगे, उसका वीडियो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करवा दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। यही जानकारी आपको देनी थी। मेरे कई व्यूवर्स का फ़ोन आ रहा था और मैसेज आ रहा था कि सर EMPLOYEE TRANSFER का ऑप्शन गायब हो गया है, नहीं है, तो उनकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। फिर एक नए वीडियो के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत। आपसे अनुरोध करता हूं कि इस प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।